बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा ओवरऑल टॉपिक Monetary Policy का चल रहा है और चूंकि इस पूरे कोर्स में दो ही मेन सब सेक्शंस हैं और वो हैं एक मॉनेटरी थ्योरी और एक Monetary Policy. मॉनेटरी थ्योरी का टॉपिक हम पहले कंप्लीट कर चुके और अब Monetary Policy पढ़ रहे हैं, लेकिन चूंकि डिबेट आ गई कि लीन स्ट्रैटेजी यानी कि जब Asset Price Bubble बन रहा हो तो क्या सेंट्रल बैंक को उधर ही उसको रोक देना चाहिए ताकि प्रॉब्लम क्रिएट ही ना हो और फिर वो बबल बर्स्ट ना बनेगा, ना बर्स्ट होगा, ना इकोनॉमिक क्राइसिस आएगा, ना फाइनेंशियल क्राइसिस आएगा। तो उसमें जरूरी है कि हम साथ एक चीज एडिशनल डिस्कस कर लें कि एक तो Monetary Policy के थ्रू हम डिस्कस कर रहे थे और Monetary Policy का इंस्ट्रूमेंट है इंटरेस्ट रेट। जैसा कि हमने पाकिस्तान के केस में पढ़ा कि जो overnight money market repo rate है वो जो इंस्ट्रूमेंट है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का, यानी कि आप सिंपल वर्ड्स में कह सकते हैं शॉर्ट टर्म इंटरेस्ट रेट। इसीलिए हम हर डिस्कशन में ये कहते थे कि इंटरेस्ट रेट बढ़ने से ये प्रॉब्लम हो जाएगा, इंटरेस्ट रेट बढ़ने से ये प्रॉब्लम हो जाएगा। तो अब हम ये देखते हैं कि क्या Monetary Policy से ही सेंट्रल बैंक जो है वो Asset Price Bubble को रोक सकता है। तो याद रखें जो सेंट्रल बैंक होता है उसकी ऑप्शन में Monetary Policy भी होती है जबकि मैक्रो Prudential Policies भी होती हैं Asset Price Bubble को रोकने के लिए। तो Monetary Policy के थ्रू भले सेंट्रल बैंक जो है इस पे डिबेट हो कि उसे रोकना चाहिए कि नहीं रोकना चाहिए Asset Price Bubble को, लेकिन एक पॉइंट जिस पे डिबेट एज सच नहीं है बल्कि एग्रीमेंट है वो ये है कि मैक्रो Prudential Policies के जरिए सेंट्रल बैंक को जरूर Asset Price Bubble बनने से रोकना चाहिए। देखें, पॉइंट ये है कि बबल बनने के पीछे एक एक्टिविटी इन्वॉल्व होती है जिसे कहते हैं रिस्क टेकिंग एक्टिविटी। अगर लोग रिस्क ना लें तो कभी बबल ही ना बने। अगर हर बंदा घर सिर्फ इसलिए खरीदे कि मैंने रहना है तो फिर तो रिस्क बीच में नहीं है ना, घर खरीदा घर में रहना शुरू हो गया। रिस्क वहां पे आता है कि जब आप घर इस नीयत से खरीद रहे हैं कि मैं आज खरीदूंगा कल बेच दूंगा, तो रिस्क यह है कि कल प्राइसेस गिर गई या ना बिका तो आप क्या करेंगे। या जिस रेट पे आप लोन लेके घर खरीद रहे हैं कल को आपका क्या इतना प्रॉफिट उस घर पे आएगा। घर की तो मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं, किसी भी एसेट में उसका रिटर्न इतना होगा कि आप जो इंटरेस्ट रेट के ऊपर एक क्रेडिट ले रहे हैं वो उसको कवर कर सके। तो यहां पे रिस्क है, डिफरेंट किस्म के रिस्क से इन्वॉल्व होते हैं। तो पॉइंट ये है कि सेंट्रल बैंक को Monetary Policy का जो इंस्ट्रूमेंट इंटरेस्ट रेट है सिर्फ उसको चेंज करने की बजाय कोई ऐसी प्रूडेंशियल रेगुलेशन करे जिससे रिस्क टेकिंग एक्टिविटी डिस्करेज हो जाए। तो ये बात आपने याद रखनी है कि Asset Price Bubble risk taking activity से बन रहा है और सेंट्रल बैंक अगर रिस्क टेकिंग एक्टिविटी को डिस्करेज कर सकता है भले इंटरेस्ट रेट के थ्रू नहीं किसी भी और पॉलिसी डिसीजन से, तो वो बड़ा रोल प्ले कर सकती है Asset Price Bubble को रोकने के लिए।
अब इसमें क्या हो सकता है, रेगुलेटरी मेजर्स हो सकते हैं, जैसे फाइनेंशियल रेगुलेशन एंड सुपरविजन हो सकता है, चाहे वो सेंट्रल बैंक करे या गवर्नमेंट की कोई भी एंटिटी करे। इसकी आपको मैं सिंपल एग्जांपल देता हूं, बजाय इसके कि हम बहुत डिटेल में चले जाएं, कि देखें बैंक्स के ऊपर जो है वो उसकी कैपिटल रिक्वायरमेंट की कंडीशन हो सकती है। जैसे फॉर एग्जांपल लोन देने के लिए उसके पास इतना कैपिटल होना चाहिए, कोई थ्रेशोल्ड बना ले, या जो लोन दे रहे हैं उसमें risky loan versus safe loan की रेशो डिसाइड की जा सकती है। अब ये Monetary Policy का काम नहीं है ये चीजें डिसाइड करना, क्योंकि Monetary Policy का काम है इंटरेस्ट रेट को चेंज करना, उसके टारगेट को चेंज करना और उस टारगेट को अचीव करने के लिए ओपन मार्केट ऑपरेशन कंडक्ट करना या डिस्काउंट रेट चेंज करना, पॉलिसी रेट चेंज करना, ये तो Monetary Policy का काम है। लेकिन सपोज ये रेशो आप डिसाइड करें कि जो बैंक्स हैं वो कितनी रिस्क टेकिंग एक्टिविटीज में लेंडिंग कर सकते हैं, ये Monetary Policy का काम नहीं है क्योंकि ये उसका इंस्ट्रूमेंट नहीं। इसका मतलब है ये अदर मेजर्स हैं और ये प्रूडेंशियल मेजर्स कहलाते हैं कि अगर आप रिस्क टेकिंग एक्टिविटी जो है उसके अंदर कमर्शियल बैंक्स को लेंड करने से रोक सकते हैं किसी भी चैनल के थ्रू, कोई सी भी पॉलिसी बना के, तो इसका मतलब ये है कि आप जो रिस्क टेकिंग एक्टिविटी को डिस्करेज करना था वो रोल आप प्ले कर रहे हैं इंटरेस्ट रेट इवन चेंज किए बगैर। तो एक पॉइंट याद रखें कि जो रेगुलेशन होती है, यानी कि जो प्रूडेंशियल मेजर्स लिए जाते हैं, उनको लाजमी लिवरेज साइकिल को खत्म करना चाहिए। अब जैसे मैंने आपको पहले कहा कि एक साइकिल यूं बनता है कि प्राइसेस बढ़ती हैं एसेट्स की, लोग उसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं और प्राइसेस बढ़ती हैं, उससे वैल्यू ऑफ कोलेटरल बढ़ता है, उससे और क्रेडिट एक्सटेंशन होती है, क्रेडिट से लोग फिर पैसा एसेट्स में लगाते हैं, उससे एसेट की और प्राइसेस बढ़ती हैं और ये एक विशियस साइकिल बन जाता है। बिल्कुल उसी तरीके से जो आपका लेवरेज साइकिल है, यानी कि जब इकोनॉमी के हालात अच्छे होते हैं, इन्वेस्टमेंट्स हो रही होती हैं, लेंडिंग हो रही होती है, एसेट्स की प्राइसेस ज्यादा होती हैं, तो जो कैपिटल बफर्स होते हैं कमर्शियल बैंक्स के पास वो ज्यादा हो जाते हैं क्योंकि एसेट्स की वैल्यू ज्यादा हो गई है, तो कमर्शियल बैंक ज्यादा लेंड करते हैं और उस लेंडिंग के नतीजे में रिस्क टेकिंग एक्टिविटी उल्टा बढ़ जाती है। तो ये याद रखें कि अगर रेगुलेटरी मेजर्स के थ्रू Asset Price Bubble को रोकना है तो जो कैपिटल रिक्वायरमेंट्स फॉर एग्जांपल एक मेजर हो सकता है, तो वो हमेशा काउंटर साइक्लिकल होना चाहिए। यानी कि जब बूम हो लेंडिंग के अंदर, क्रेडिट के अंदर, कमर्शियल बैंक ज्यादा लोन दिए जा रहे हों और लोग ज्यादा लोन लेके एसेट्स के अंदर इन्वेस्ट किए जा रहे हों, तो जो कमर्शियल बैंक्स की लेंडिंग कैपेसिटी को इफेक्ट करने के लिए कैपिटल रिक्वायरमेंट है वो उस बूम के वक्त बढ़ा देनी चाहिए ताकि क्रेडिट क्रिएशन कम हो जाए। ये काउंटर साइक्लिकल है। तो हमेशा ये काउंटर साइक्लिकल होगी तो लिवरेज साइकिल टूटेगा, वो लिवरेज साइकिल टूटेगा तो फिर रिस्क टेकिंग एक्टिविटी डिस्करेज होगी।
तो जो क्रेडिट के स्टैंडर्ड्स होते हैं, जैसे मैंने आपको कहा ना क्रेडिट स्टैंडर्ड के आप जो है वो आपके जो लोन है डिफरेंट टाइप के, उनकी हेल्थ क्या है, यानी कि आपने कितने रिस्की दिए हुए हैं, कितने जो है वो रिस्क फ्री दिए हुए हैं, किस मेच्योरिटी पे दिए हुए हैं, ठीक है ना, किस रिटर्न के ऊपर दिए हुए हैं, फिक्स रिटर्न के ऊपर हैं या फ्लोटिंग रिटर्न के ऊपर हैं। तो ये जो पूरा स्ट्रक्चर बनता है इससे किसी बैंक की फाइनेंशियल हेल्थ निकाली जा सकती है। तो जो क्रेडिट के स्टैंडर्ड्स हैं जिनसे फाइनेंशियल हेल्थ इंप्रूव होती है, वो बूम के वक्त ज्यादा हाई क्रेडिट स्टैंडर्ड्स होने चाहिए, क्योंकि वजह यह है कि बूम के वक्त ही तो जो है वो बैंक रिस्की इन्वेस्टमेंट्स करते हैं, रिस्की प्रोजेक्ट्स के अंदर भी लोन देते हैं, तो उस वक्त क्रेडिट्स को ज्यादा जो है वो आ, उस स्टैंडर्ड का बनाना चाहिए। Thank you.